श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले Bhairava बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। भगवती काली दस महाविद्या की इष्ट धात्री, परंतु आज भी हम उनकी पूजा करने से डरते हैं। क्यों डरते हैं? क्योंकि उनका जो वर्णन है बहुत सारे ग्रंथों में, जैसे जब आप कालिका पुराण पढ़िएगा या मार्कंडेय पुराण पढ़िएगा, तो कालिका का जो रूप है वो कैसा है? वो है एकदम महाभैरवी के रूप में भगवती रहती है, ठीक है। नरमुंड धारण करती है, अट्ठास करती है, मुंडमाला धारण करती है, करवाला, अभय और वरद मुद्रा धारण करती है, श्याम रूपा है, ठीक है ना। क्योंकि महानिर्गुण है इसलिए इनको अंधकार से दिखाया जाता है, क्योंकि एब्सोल्यूट है, ठीक है। लेकिन कालांतर में क्या है कि लोग इनसे डरने लगे। जब महादेव ने जितनी भी साधनाएं बताई गौरा को, उसमें भगवती काली का एक विशेष रूप है, और इससे ये मान लिया गया कि भगवती काली जो है तांत्रिक देवी है और तंत्र मतलब मारन मोहन उच्चाटन के लिए इनका प्रयोग होता है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा वात्सल्य रूपी है और जो महाभागवत में जो दस महाविद्याओं का वर्णन किया गया है, उसके केंद्र में कौन आती है? काली आती है, और उस काली को आद्य स्वरूपनी ही माना जाता है। बाकी जितनी भी भगवतियाँ दस महाविद्या में है, चाहे सौम्य हो व या वो क्रोध रूप में हो, वो भगवती का ही रूप माना जाता है। तो शुरुआत कहाँ से करें भगवती की पूजा का? देखिए, ऐसे तो भगवती का जो प्रादुर्भाव है वो कालिका पुराण, दुर्गा सप्तशती, नारद पंचरात्र, मार्कंडेय पुराण, सब में अलग अलग दिया हुआ है, ठीक है। लेकिन जो सबसे आसान विधान है और जिसको गृहस्थ को करना चाहिए वो भगवती का त्रयक्षरी मंत्र है। और जो आद्या काली, आद्या काली किसको कहते हैं? आद्या काली जो मूल काली है। आद्या का मतलब क्या हुआ? जो सबसे पहली काली है, है ना, उनका जो मंत्र जाप है वो आप कर सकते हैं अपने घर में। अभी जो गुप्त नवरात्रि आने वाली है उसमें, या फिर चारों नवरात्रि में से किसी में भी अगर आप नौ दिन करते हैं तो ये मंत्र आपके लिए सिद्ध हो जाता है। सिद्ध होने का अर्थ है कि देवताओं को ये खटक लग जाती है कि भाई आपने आद्या काली की साधना शुरू कर दी है। आम दिनों पर जब कोई विशेष मुहूर्त ना हो, जब नवरात्रि ना चल रही हो, तो इकतालीस दिन तक आप इसका संकल्प लेकर के पूजा करेंगे। आपको क्या क्या आवश्यकता होगी इसमें?
एक तांबे का कलश लेंगे, कलश में एक सिक्का डालेंगे, ठीक है, थोड़ा अक्षत डालेंगे, जो चावल होता है बिना टूटा हुआ, बिना उबला हुआ, ठीक है। एक पंचरत्न करके पूजा सामग्री में मिलता है, उसको मिलाएंगे। पंचधान्य बोला जाता है, उसको मिलाएंगे। इतना कुछ डालने के बाद एक पान का पत्ता और एक सुपारी डालेंगे ये, और फिर उसमें जल डालेंगे। जल के ऊपर से गंगा जल डालेंगे। गंगा जल के ऊपर एक पांच पत्तों वाला आम का पल्लव डालेंगे। उसके ऊपर नारियल डालेंगे। नारियल का जो पूंछ होता है वो नॉर्थ की तरफ फेसिंग होना चाहिए या फिर ईस्ट की तरफ फेसिंग होना चाहिए, और उस नारियल के ऊपर आप लाल कपड़ा लगा दीजिएगा, ठीक है। उस पर पांच तिलक कर दीजिएगा रोली और चंदन से। ये आपका कलश हो गया, ठीक। अच्छा, ये पूजा अगर आपके पास पूजा स्थान है तो पूजा स्थान पे ही कीजिएगा, बिना अतिरिक्त कोई व्यवस्था किए हुए। और अगर आपके पास पूजा स्थान नहीं है तब फिर एक चौकी ले लीजिएगा लकड़ी की, उस पर लाल कपड़ा बिछाइएगा, उस पर गोलाकार चावल का बना करके उसको चावल से भर दीजिएगा। फिर जैसे हम करते हैं कि लाल रोली से उस पर त्रिशूल बनाते हैं जिसका मुख ऊपर की तरफ हो, ठीक है। अब इसमें ये यंत्र को हम भगवती मान करके पूजा करेंगे। अगर नौ दिन है तो नौ दिन का संकल्प, इकतालीस दिन है तो इकतालीस दिन का संकल्प, ये हिलना नहीं चाहिए। जिसके घर में पूजा है वो भगवती को आपने जहाँ स्थापना किया है उनके सामने थोड़ा सा लाल या पीला रंग करके चावल रखेंगे, थोड़ा सा बिल्कुल, और उसके ऊपर कलश की स्थापना करेंगे और अगले नौ दिन तक जो है इस पर ही भगवती को पूजा देंगे। मतलब जो पंच पूजा आप करते हैं उसमें जो फूल देना है लाल फूल, उसमें जो चंदन देना है रक्त चंदन, उसमें जो नवेद दिखाना है कि आपको नवेद समर्पण कर रहे हैं वो नवेद, जो धूप दिखाना है घी में धूप, घी का दिया दिखाना है, ये सब आप उस कलश को ही दिखाएंगे, ठीक है। और ये सब व्यवस्था जो है ये पंच पूजा की व्यवस्था हो जाएगी, ठीक। जो पूजा करने से पहले जो खुद को पवित्र करते हैं, ठीक है, जो संध्या का विधि है, मतलब खुद को पवित्र किया, गुरु का ध्यान किया, गणपति का ध्यान किया, ये सब क्रियाएं करने के बाद जो भी आप नित्य करते हैं उसके बाद आप शुरू करेंगे भगवती का पूजा, ठीक है। तो जब आप दीपक जलाएंगे तो वही मंत्र आयातु वरदा देवी त्रयक्षरे ब्रह्मवादिनी गायत्री छंदसा माता ब्रह्मयोनि नमोस्तुते। पूजा के सामने थोड़ा सा चावल रखा, उसके ऊपर कलश की स्थापना की, ठीक है। उसके बाद उस पर ही भगवती की पूजा करेंगे। ओम भगवती आद्या काली पुष्पम समर्पयामि तो पुष्प समर्पण कर देंगे। ओम भगवती आद्या काली नैवेद्यम निवेद्यामि तो नवेद भगवती को दिखाएंगे। ओम भगवती आद्या काली गंधम समर्पयामि तो रक्त चंदन उस पर छीट देंगे। रिंग फिंगर से आप जो है थोड़ा सा रक्त चंदन उस पर छीट देंगे या फिर एक आम का पत्ता तोड़ लेंगे, उससे रक्त चंदन उस पर चढ़ाएंगे, ठीक है। उसके बाद दीपम दृश्यामि तो दीपक दिखाएंगे, ठीक है। धूपम समर्पयामि तो धूप जो है उस कलश को आप दिखाएंगे, ठीक है। संकल्प हाथ में जल लेकर के कि मैं नौ दिन का संकल्प कर रहा हूँ कर रहा हूँ आद्या काली की पूजा के लिए। पंच पूजा आप रोज़ करेंगे। जब नौ दिन हो जाएगा तो इस कलश को हिला देंगे और इसका जल जो है पूरे घर में छींट देंगे। रोज़ की पूजा में क्या करना है, पहले पंच पूजा कर लिया, उसके बाद हाथ में थोड़ा सा जल लेंगे और आचमनी करेंगे। ओम ओम ह्रीं आत्मतत्त्वं शोभ्यामी नमः स्वाहा, एक बार आचमनी करेंगे। ओम ह्रीं विद्या तत्त्वं शोभ्यामी नमः स्वाहा, ओम ह्रीं Shiva तत्त्वं शोभ्यामी नमः स्वाहा, ऐसा बोल करके आप तीन बार जो है आचमनी करेंगे। फिर हाथ हाथ धो लेंगे। ओम ह्रीं सर्वतत्त्वं शोभ्यामी नमः स्वाहा। इसका जो बीज है, जो दुर्गा सप्तशती में बीज दिया हुआ है, उससे अलग है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे हम, उसके बाद करेंगे विनियोग। तो हाथ में थोड़ा जल लेंगे और ओम अस्य श्री आद्या काली मंत्रस्य ब्रह्म ब्रह्मस्य ऋषयो गायत्री उष्णक अनुष्टुप छंदांसी श्री आद्या काली देवता क्रिंग बीजम ह्रीं शक्ति श्रीं कीलकम मम श्री आद्या काली कृपा प्रसादार्थय जपे विनियोग, ऐसा बोल के जल गिरा देंगे। फिर ऋषि आदि न्यास करेंगे। ब्रह्म ब्रह्मस्भ्य ऋषिभ्यो नमः सिरसी, सिर का स्पर्श करेंगे। गायत्री उष्णक अनुष्टुप छंदनभ्यो नमः मुखे, मुख का स्पर्श करेंगे। श्री आद्या काली देवतये नमः, हृदय का स्पर्श करेंगे। क्रिंग बीजाय नमः, जो अपना टेल बोन है उसका स्पर्श करेंगे। ह्रीं शक्तये नमः, दोनों पैरों का स्पर्श करेंगे। श्रीम कीलकाय नमः, नाभि का स्पर्श करेंगे। विनियोगाय नमः, सर से लेकर के जो पैर है पूरा स्पर्श करेंगे इस मंत्र को बोलते हुए सात बार, ठीक है। उसके बाद जो करन्यास है उसको करेंगे। उसमें क्या करेंगे कि जो थंब है उसके रूट से टिप तक जो है हम अपने इंडेक्स फिंगर से छुएंगे और बाकी जो उंगलियां हैं उसको हम जो है थंब से छुएंगे। तो जब थंब छुएंगे तो ह्रांग बीज बोलेंगे, जब इंडेक्स छुएंगे तो ह्रिंग बीज बोलेंगे, मिडिल फिंगर छुएंगे तो ह्रुंग बीज बोलेंगे, जब रिंग फिंगर छुएंगे तो ह्रैंग बीज बोलेंगे, लिटिल फिंगर छुएंगे तो रॉन्ग बीज बोलेंगे और दोनों हाथों को जब एक दूसरे से स्पर्श करेंगे तो ह्रह बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद भगवती काली का ध्यान करेंगे। काली काली महाकाली काली के पापहारिणी धर्मार्थ मोक्ष दे देवी नारायणी नमोस्तुते। और फिर फिर पांच माला हम जो त्र्यक्षरी बीज मंत्र है भगवती आद्या काली का, उसका जाप करेंगे। क्या है मंत्र? तीन बार बोलूंगा, सुनिए। ह्रीं श्रीं क्रीं, ह्रीं श्रीं क्रीं, ह्रीं श्रीं क्रीं। इसका पांच माला जाप करेंगे। नौ दिन जब बीत जाएगा तो दसवें दिन काला तिल, लौंग, गूगल, गुलाब की सूखी हुई पंखुड़ियाँ और साथ में मिश्री, इन पांचों चीज़ों को घी में मिला लेंगे और पांच माला जो है पूर्णाहुति का हवन कर देंगे। ऐसा करने से भगवती जो है आपके साथ होगी, उनको समझ में आ जाएगा आप है, जिसको सिद्धि का पहला चरण बोलते हैं। इसके बाद जो है आप इस मंत्र को रोज जाप करिए। भगवती का अनंत कृपा, आद्या काली का बहुत अनंत कृपा है। धन धान्य, हाँ, शत्रुओं पर विजय और अंत में मोक्ष, सबकी प्राप्ति जो है भगवती आद्या काली से होती है। और गृहस्थों के लिए काली का बहुत कम आ, मंत्र है जो कि प्रचलित है, उसमें से ये एक मंत्र है, इसको करिए और अनंत फल का आप जो है भागी बनिए। रांची वाले Bhairava बाबा, भगवती रुद्र काली आप सभी का मार्ग अध्यात्म में और माया वाली दुनिया में ऐसे ही प्रशस्त करे, ऐसी उनसे मेरी प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश, अलख आदेश।
देवराजसेव्यमानपावनाङ्घ्रिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरम्।